दोस्तों नमस्कार, आपका स्वागत फिर से एक बार हमारे YouTube channel पर है। दोस्तों आज हम आपके लिए बहुत ही बेहतरीन, स्वादिष्ट और सबसे धमाकेदार रेसिपी लेकर आए हैं, जिसके बारे में हम आपको बताने वाले हैं कि इस बिजनेस को करके आप अपना खुद का मस्त व्यापार कर सकते हैं। वो कैसे करना है उसके लिए आपको समझना होगा, सोचना होगा, हम जो बता रहे हैं उस बातों को ध्यान में रखना होगा, ग्रहण करना होगा ज्ञान को, तभी आप उसमें कुछ कर पाएंगे। तो दोस्तों आज हम आपको बताने वाले हैं दाबेली बनाने की परफेक्ट विधि। यहाँ पर पहले एक चीज़ चुन लीजिए, मैं यहाँ पर इस वीडियो में बता रहा हूँ कि इस बिजनेस को कैसे करना है। अगर इसको देखना है, दाबेली को कैसे पूरा प्रेपर करना है, उसके लिए आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है, उस पर जाकर क्लिक करें। हमारा यूट्यूब चैनल राइडर पटेल, वहाँ पर इसको बनाने का पूरा तरीका हमने बताया है। वहाँ पर जो भी वीडियो आती है उसकी दूसरे दिन यहाँ पर वीडियो आ जाती है, उसको बिजनेस से लेकर हम पूरा तरीका आपको समझाते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर दाबेली का जो व्यापार है ना वो बहुत ही है और हर बाज़ार में हर जगह आप किसी भी नुक्कड़ पर खड़े हो जाइए, दाबेली का स्टॉल लगाकर कस्टमर की लाइन लग जाएगी। क्यों? क्योंकि दाबेली एक ऐसी डिश है जिसे हर कोई पसंद करता है। इसे बनाना भी बहुत ही आसान है। इसका मसाला आपको मार्केट में किसी भी किराना दुकान पर या छोटे बड़े मॉल में मिल जाएगा दाबेली का मसाला। इसका मेन नाम है कच्छी दाबेली। अब ये कच्छी दाबेली मतलब कच्ची नहीं होती है, इसका स्वाद कच्चा नहीं है। कच्ची यानी गुजरात के कच्छ क्षेत्र में बना है इसका मसाला और वहीं से ये डेवलप होकर पूरे मार्केट और पूरे भारतवर्ष में फैली है, कच्छी दाबेली के नाम से फेमस। कच्छी दाबेली का स्वाद हर एक की जुबान पर है। अगर आपने पहली बार नाम सुना है तो इसे ज़रूर बनाएं। इसको बनाने के लिए आपको कच्ची दाबेली का मसाला लगेगा। अगर आपको मसाला पता नहीं है कि कैसे बनाना है तो हर दुकान पर मिल जाता है कच्ची दाबेली का मसाला। और अगर आप घर पर ही तैयार करना चाहते हैं तो हमारे वीडियो बनाया हुआ है, उसमें जाकर देखिए कच्ची दाबेली का मसाला कैसे तैयार करते हैं। अब दोस्तों बात यहाँ पर यह आती है कि कच्ची दाबेली का व्यापार करेंगे तो कितना कमा पाएंगे। तो भाई साहब अगर आप रोज़ की 50 दाबेली भी बेचोगे ना तो उसमें आपका आधा मुनाफा है। क्यों? क्योंकि इसमें लगने वाला मसाला घर पर तैयार सभी आइटम से ये बन जाता है, उसमें आपका ज़्यादा कोई खर्चा नहीं है। और आप एक बड़ी बेकरी में जाकर दाबेली के लिए पाव ले लीजिए। पाव की कॉस्ट क्या है? 5 रुपये का एक पाव आता है और दाबेली बनकर 25 रुपये प्लेट बिकती है। 25 रुपये प्लेट दाबेली, वाह भाई मज़ा आ गया। और एक दाबेली खाएगा ना बंदा, पेट भर जाएगा। क्योंकि दोस्तों हमने बनाई है और हमने खाई है, टेस्ट किया है। दाबेली का मज़ा, स्वाद, ओ हो माय गॉड, बहुत ही बढ़िया।
तो आप लोग दाबेली का व्यापार शुरू करें। जिस तरीके से वड़ा पाव, पानी पूरी, गोलगप्पे, मिर्ची वड़े, समोसा, कचौरी बिकते हैं, उसी प्रकार से दाबेली आपकी धमाकेदार से बिकेगी। इसलिए आज से ही इस वीडियो को पूरा कंप्लीट देखने के बाद आप ट्राई मात्र कर लें, थोड़ा सामान लाइए, घर पर तैयार करके देखिए आपको स्वाद का क्या मज़ा आएगा। उसके बाद में आप इसका स्टॉल लगा दीजिए। अगर आप ऑलरेडी कोई दुकान चलाते हैं, अगर आप ऑलरेडी मिर्ची बड़ा, कचौरी या फिर पानी पूरी वगैरह बेच रहे हैं, तो आप इस डिश को आपके साथ में मिला दीजिए। एक नया फ्लेवर, एक नई स्टाइल में दाबेली का व्यापार शुरू कीजिए। गारंटी के साथ कहता हूँ कि प्रतिदिन आपको एक हज़ार रुपये से शुरू होता है इसका बेनिफिट पर डे। आप बिंदास, क्योंकि एक बार अगर कस्टमर आपके पास आके दाबेली खा के चला गया ना, वापस वो खींच कर आपके पास आएगा, जैसे चुंबक कैसे आती है उस तरीके से। तो कैसा लगा वीडियो कमेंट करके बताएं। ऐसी और ढेर सारी वीडियोस देखते रहने के लिए हमारे चैनल पर सब्सक्राइब कर दीजिए। फिर मिलेंगे नई वीडियो में दोस्तों। हमारे साथ बने रहने के लिए, वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।